हेलो स्टूडेंट, मैं डॉक्टर लता अग्रवाल। आज हम BA part third year history paper one modern Indian history के विषय अवध का विलीनीकरण। बच्चों, आपको ज्ञात है 1707 में औरंगज़ेब की मृत्यु के बाद में भारत में छोटे छोटे स्वतंत्र प्रांतों में भारत विभक्त हो गया। जैसे उत्तरी भारत के अंदर राजपूताना, कश्मीर, हरियाणा व अन्य क्षेत्र, पूर्वी भारत में बंगाल, बिहार, उड़ीसा और दक्षिणी भारत में मैसूर, मराठा, निज़ाम और पश्चिमी भारत में बड़ौदा तथा मध्य भारत में मालवा। इन छोटे छोटे स्वतंत्र राज्यों में से एक अवध भी ऐसा राज्य था। 1722 में मुगल सम्राट मोहम्मद शाह ने सादत खां बुरहान उल मुल्क को अवध का सूबेदार नियुक्त किया। तभी से वह अपने आप को एक स्वतंत्र शासक के रूप में राज्य का प्रशासन करने लगा। सत्रह सौ उनतालीस में उसकी मृत्यु के बाद सफदरजंग अवध का नया सूबेदार बना और सत्रह सौ चौपन में उसकी मृत्यु के बाद उसका पुत्र शुजाउद्दौला। स्वतंत्र प्रशासन या स्वतंत्र शासक के रूप में प्रशासित करना अपने राज्य को का अर्थ है कि वह जो मुगल सम्राट की एक इकाई के रूप में स्थापित केंद्रीय सत्ता के, के आदेशों की अवहेलना करना या अपने स्वतंत्र के आदेशों को लागू करना था। तेईस अक्टूबर सत्रह सौ चौंसठ को मीर कासिम और ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच में बक्सर का युद्ध हुआ। उस समय बंगाल के नवाब मीर कासिम ने अवध के नवाब शुजाउद्दौला और मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय से संधि कर तीनों का एक गुट बना लिया। ब्रिटिश सरकार ने इनके बीच में फूट डालने का काफ़ी प्रयास किया, परंतु ऐसा नहीं हो पाया। बक्सर नामक युद्ध में के युद्ध में शुजाउद्दौला और रुहेलखंड की ओर भाग गया और मीर कासिम को अवध में शरण लेनी पड़ी। अंग्रेज विजयी हुए और धीरे धीरे इसी प्रकार अंग्रेज़ों का प्रभाव बढ़ता गया और अवध के नवाब शुजाउद्दौला को अब अंग्रेज़ों से संधि करनी, इलाहाबाद की संधि करनी पड़ी, जिसके अंतर्गत कड़ा के ज़िले मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय को दे दिए गए। युद्ध के हर्जाने में पचास लाख रुपए उसे कंपनी को देने पड़े और अवध का प्रदेश पर शुजाउद्दौला का अधिकार हो गया।
इसके बाद में उसे सत्रह सौ अड़सठ में अवध के नवाब शुजाउद्दौला तथा उसके उत्तराधिकारियों ने न तो कभी अंग्रेज़ों के विरुद्ध संघर्ष किया और न ही अंग्रेज़ों के विरुद्ध कोई ऐसा कार्य किया। फिर भी उसने सैन्य शक्ति में वृद्धि करने के कारण एक और संधि करनी पड़ी सत्रह सौ अड़सठ में और उसकी अधिकतम संख्या पाँच हज़ार सेना निश्चित कर दी गई। सत्रह सौ तिहत्तर में शुजाउद्दौला को ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ बनारस की संधि करनी पड़ी। मुगल सम्राट शाह आलम से कड़ा और इलाहाबाद के ज़िले वापस लेकर अवध के नवाब को दे दिए गए। नवाब ने ब्रिटेन के सम्राट के वजीर के रूप में भारत में कार्य करना स्वीकार किया। इसी प्रकार सत्रह सौ पिचहत्तर में शुजाउद्दौला की मृत्यु हो गई और उसकी मृत्यु के बाद उसका पुत्र आसफुद्दौला अवध का नवाब बना और उसे फैजाबाद की संधि करनी पड़ी। अवध की बेगम पर लगातार लगातार अत्याचार किए जाने लगे और कंपनी की रकम ना चुकाने के कारण अवध की बेगमों से धनराशि मांगी गई। सत्रह सौ पिचहत्तर में कलकत्ता काउंसिल ने अवध की बेगम को आश्वासन दिया कि नवाब उनसे और अधिक धन नहीं मांगेगा। नवाब की आर्थिक कठिनाइयाँ दिन प्रतिदिन बढ़ने लगी और इसी कारण नवाब के कारण नवाब को सादत अली से संधि करनी पड़ी फरवरी सत्रह सौ अट्ठानवे में। अवध का नवाब बनने के बाद सादत अली ने फरवरी सत्रह सौ अट्ठानवे में अंग्रेज़ों से एक नई संधि की, जिसमें छिहत्तर लाख रुपए वार्षिक शुल्क देना स्वीकार किया और इलाहाबाद का दुर्ग ब्रिटिश सेना के अधिकार में आ गया। इलाहाबाद के पास, अवध के नवाब के पास अब ईस्ट इंडिया कंपनी की शरण में जाना या उसकी गुलामी करने के अलावा उसके पास कुछ नहीं रहा और उसने मांग की कि अवध में ब्रिटिश सेना में वृद्धि करने के बाद सादत अली 126 लाख रुपए वार्षिक शुल्क कंपनी को अदा करेगा। अवध का नवाब दिन प्रतिदिन कंपनी के का गुलाम और ऋण में डूबता गया। 1801 में पुनः सादत अली और कंपनी के मध्य में संधि हुई, जिसके अंतर्गत अवध के नवाब ने लगभग आधा राज्य, जिसमें इलाहाबाद, कानपुर, फर्रुखाबाद, गोरखपुर, बरेली, मुरादाबाद आदि के ज़िले शामिल थे, अंग्रेज़ों को सौंप दिया, जहाँ से अधिक का अधिक राजस्व प्राप्त हो सकता था। अवध पर ब्रिटिश नियंत्रण दिन प्रतिदिन बढ़ने लगा। इसी कारण और दूसरी ओर अवध का ब्रिटिश नियंत्रण में वृद्धि होने के बाद लॉर्ड डलहौजी की अवध को विलीनीकरण की नीति ने अवध को और भी कमज़ोर कर दिया।
परिणामतः अवध के विलय की समीक्षा की जाने लगी। लॉर्ड डलहौजी ने घोषित किया कि ब्रिटिश सरकार ईश्वर तथा मनुष्य दोनों की दृष्टि में अपराधी होगी यदि वह ऐसी व्यवस्था को और अधिक सहयोग देगी जिसमें लाखों व्यक्तियों को कष्ट भोगना पड़ता है। फलतः तेरह फरवरी अठारह सौ छप्पन को कुशासन का आरोप लगाकर अवध का विलीनीकरण कर लिया गया। इस प्रकार ब्रिटिश भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी की सत्ता दिन प्रतिदिन विस्तार होता गया और वह एक सार्वभौमिक सत्ता के रूप में उभरने लगी। धन्यवाद।